तो वाड़ी सब गाइज गाइज दिगार वचिंटेक्गर खुशाल अमिन रामें खुशाल नाकपल के फोनों का सीजन चल रहा है फोन पर फोन लोंच होए जा रहे हैं और मार्च के में तो भाई फोन वालब 18 से जादा फोन लोंच होए हैं इस समय पर अभी नहीं रोकेंग अब भी इंड्रस्टिंग वीडियो इसलिए चानल को सब्सक्राइब कर देना विडियो को स्टार्ट और से पहले गाइज हैपी होली और से फोली वीडियो पहले कंपनी के तरफ बढ़ते ब्रैंड की तरफ बढ़ते हैं सैमसंग के बहुत सारे फोन लोग यह सीरीज में त सब्सक्राइब कर देखने को मिलेगा लोंच होना है लेकिन नए प्रोसेसर के साथ और फाइवजी के साथ बताया जा रहा है उसका अंदर 870 होगा आइटिंग स्नापड्रेगन या तो कोई स्नापड्रेगन का ही प्रोसेसर होगा यह तो फोर्ड होगा ऐसे कुछ लीक्स निकल के भार आ रहे हैं पर बाकिसारी स्पेक्शीट्स आपको सेम ही मिलेगी और गैस आप जाना चाहते हो हैं तो हमारे इंस्टाग्राम एक पेच को फोलो कर सकते हो उसका लिंक मैं को डिस्क्रिप्शन में दूँगा पर जरूद करना उसको तो हम डेली पॉस्ट विकारा डालते हैं रिलिटर टू फोन और टेक्स विकारा तो अब बढ़ते हैं दूसरे फोन में लांच होने हैं आप फॉन लोंच होनी है या तो एम सीरिस में लौट ऑगे या तो सकता है दोनों ही लांच होड़े अ सीरी जो एफ सीरीज विगारा में थोड़े बहुत स्पेक्स की मतलब डिफरेंस होगा बाकि सब सेम होगा अभी इसकी कुछ फोटो यारा लीख होके नहीं आई है पर इसका बैक्ट में जलू लिस्ट होगा जो अभी आपको मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूं अब बढ़ते हैं सलमान भाई के ब्रैंड के तरफ अब बोलोगा भाई का कुन सा ब्रैंड है रियल मी वालों ने भाई को कैप्चर कर रहा है इंफिनिट इंफिनिटी तक बिल्कोर सही संद्रों में रियल मी एट प्रो रेट के बारे में बात करो तो आपको पता है कि अभी रियल में एट सीरीज लॉन्ट विया पर अभी यह नहीं रुकेंगे अभी आपको एप रियल मी एट प्रो अरुवलिय पहले प्रो एट का बलब परियल मी एट का आपको फाइव जी वेरियंट देखने को मिलेगा हो सकता है वो मिड अपर लिया फर्स्ट वीक अपरेल कें अब कुछ बजट अब कुछ बात करते फ्लेक्शिप लेवल के आपको ध्यान होगा कि एक फोन लॉंच हुआ था चाइना में स्नापड्रेगन ट्रिपल एट तर्गिडी स्पेक्स सूपर हम लेड और रिफ्रेश रेट काफी सारी स्पेक्स के साथ रिलीज हुआ था जो काफ तो पूरा वो गेमिंग के लिए सेट अप करा गया था वो कह जा रहा है कि वह अप्रेल में अब अप्रेल के एंड तक या मिड और एंड के बीच में जहूर आने वाला है रियलमी जीटी और इसके साथ में आपको एक इंटरनेशनल यूज भी बता जिता हूं कि जो रियलम प्रेगन 870 के साथ आ रहा है रियलमी एट और सोई रियलमी जीटी न्यू वह भी चाइना को वह भी चाइना में लॉंच होने वाला है वह भी इंडिया में आये ना है अभी तक तो नहीं पता लेकिन रियलमी जीटी तो कंफॉर्मड है आए गई आएगा है अब बात करते ह स्वामी के बारे में अभी आप जिस्ता में मेरी वीडियो देखे होगे ना तो उस समय लोंच इवेंट चल रहा होगा या तो भाई कुछ ना कुछ चली रहा होगा पहली बात तो कंफॉर्म है कि ओफीशली माई 11 का ग्लोबल लोंच इवेंट है मेरे वीडियो देख रहे हैं उसके बाद या उसके असपास और एक मेगा इवेंट है 29 मार्च को आज के दिन जब आप देख रहे हो मैं छे से ज्यादा चीज़ें लोंच हो रही है अभी तो मैं फोन के बारे में भी बात करो लेकिन बहुत सारी चीज़ें भी लोंच हो रह इंस्ट्राग्राम अकांट में मिल जाएगी लिंक ने डिस्क्रिप्शन लेकिन आप बात कर लेते हैं जो इंडिया में कौन सान इंडिया में आपको देखने को मिलेगा मी 11 और 11 लैंट कर आब बात करते हैं आपको नहीं पता तो मैं बतार तो पोको भी मतलब एक शोमी का ब्रेंड था जिसके मनलब काफी सही ठीक ठाक और एक कुछ अच्छे फोन भी आते हैं लेकिन अब पोको का एक और फोन लोंच हो रहा है वह थर्टी मार्च को कली लोंच हो रहा है रियर पोको एक्स-3 प्रो एक्स-3 आया था काफी अच्छी स्पेक्स के जाद अब उसका तो आपको मेरे उस अकॉंड पर मिल जाएगा और गई इसके साथ बताया जा रहा है पोको एफ-3 नहीं लोगों को नहीं पता जो पोको की एस सीरीज है वह मोस्ट लवड फैन लवड सीरीज कही जाती है वह जो पोको एफ-1 था वह बहुत अच्छा फोन निकला तो काफी फोनिया ता पोपलर हुआ था तो जो पोको एफ-3 वह ग्लोबली जा चुक devam के लिए लऌग एक डेमी के 40 का रिवड रेडमी के 40 चाइना में लौन्च हुआ ता मार्च में उसका रिवरेंड वह पोको के नदर पोको एफ-3 ग्लोबली गया है वो कि देखता है वह इंडिय तक की रींज में आएगा और वो मिड एपरेल तक लोंच होगा यही थे बस पोको की अपकमिंग फोन गाइस काफी महीने बाद एक कंपनी वापिस आ रही है मैं कम बैक तो नहीं करें पर लोंकर देख नहीं फोन लोंच हो रहे है आई कू करके कंपनी है जिसका इंडिया में म इसमें मतलब उन्होंने खुद ओफिशल ट्वीट करके बताया कि यह चीपे स्नापड्रेगन ट्रिपल एट वाला फोन होगा जिसमें आपको बहुत हाइएंट स्पेक्स देखने को मिलेगी और ऑवियस है यह गेमिंग टाइप फोन है यह तो बात रहे है आईकू सेवन की पर आईकू का एक और फोन लोंच हो रहा है आईफोन जी 3 करके यह सिरफ अभी लीक हुआ है फोन इसका कुछ फोटर्स और रेंडर निकल के नहीं है अब बात करते हैं वीवो के बारे में वीवो के हम फोन को कैसे बूल सकते हैं अभी हाली में मतलब कुछ दो तीन दिन पह और वी ट्वेंटीवन प्रो वी ट्वेंटी आया था जो मतलब स्लिमेस्ट फाइवजी फोन था वीवो के तरफ से स्नाफड्रेगन 732G 30G वाला कुछ ऐसे प्रसेसर के साथ आयता स्लिम बोडी थी ट्रिपल कैमरा सेटप था ऐसी आपको वी ट्वेंटीवन में देखने का म प्रसेंटीवन और यह तो गाइस वी सीरीज और गईस वाई सीरीज में भी दो फोन लोच हो रहे हैं अलीक से पर चल रहे हैं यह वाई 52 फिफ्टी थी होगा और वाई 70 ओं देखते हैं जैसे आएगा आपको पता चल जाएगा तो जैसा बात करते हो एक उपो के और नहीं क यह उपका एक फोन हो सकता है भाई से यह जो फोन होते फ्लैक्शिफ फोन कहला हम विभी बेसिकली कैमरा फोन टिंग का कैमरा एच्छा होता है पर अच्छे होते और काफी अच्छी सब्सक्राइब सब्सक्राइब है तो यहीं पोको है पोको कहना हूं मैं सौरी ओपो फाइंड एक्स त्री सीरीज आपको अपरेल में मिड में देखने को मिल सकती है अपरेल में आ सकता है वह है मोटो एज एस जो ग्लोबली मोटो एजस के नाम से हो सकता इधर एज एस प्लस या कुछ ऐसे करके नाम किया जो चीपस स्नापड्रेगन 870 के प्रोसेसर के साथ आता है कि देखते हैं क्या होता है बस यहीं थे कुछ अपकमिंग फोन जो में अभी तक हुए अभी काफी फंपनिस के अभी लिक्स पता चली जो अपरेल में फोन आएंगे जैसे इन्फिनिक्स हो गई ओपो के और मोटरोलर के भी कुछ खास फोन के बार में पता नहीं कि और आना कि नियानम टेक्नो हो गई देखते हैं कि आपके आपको तो मिशन मिल जाएगी यहां पर वीडियो को खतम करते हैं मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स वर वाचिंग